Hello and welcome to Competology Academy. और आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो ब्रिक्स नेशंस हैं, जो पांच कंट्रीज की जो ग्रुपिंग है, उन्होंने अभी काउंटर terrorism एक्शन प्लान के ऊपर काम करना चालू कर दिया है। तो उस एक्शन प्लान में क्या-क्या मुद्दे हैं, किस तरह से उसे इम्प्लीमेंट करने की बात हो रही है, क्या-क्या उसमें इनिशिएटिव लिए जाएंगे, इन सारी चीज़ों को हम लोग डिटेल में देखेंगे। तो जैसा कि हम लोग सब जानते हैं कि ब्रिक्स में ब्राजील, russia, india, china और साउथ अफ्रीका पांच नेशंस हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर जीडीपी को प्लस पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करते हैं। मेनली यहाँ पर अगर देखा जाए तो india और china तो मेजर पॉपुलेशन वर्ल्ड का रिप्रेजेंट करते हैं। कलेक्टिवली ये लोग मिलकर मोर देन 35% पॉपुलेशन वर्ल्ड का रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसी में यहाँ पर ये काउंटर terrorism का इनिशिएटिव लेने के पीछे मेनली एक मेजर रीजन ये है कि अफगानिस्तान से यूएस पुल आउट के बाद से यहाँ पर ये एक बहुत ही बड़ा इशू बनने वाला है वर्ल्ड वाइड। और इससे मेनली तीन जो मेजर कंट्रीज हैं इस ग्रुप के, वो है russia, india और china. ये तीन कंट्रीज ज़्यादा अफेक्ट होंगे। जैसा कि हम लोगों को पता है कि russia के रिलेशन वहाँ पर तजाकिस्तान से और जो पहले के यूएसएसआर के जो कंट्रीज हैं, जो कि यूएसएसआर के डाउनफॉल के बाद से अलग हुए थे, उसमें अभी भी russia का बहुत ज़्यादा से होता है। और उन्हीं कंट्रीज को यहाँ पर तालिबान से प्रोटेक्ट करने के लिए और अफगानिस्तान में जो सिविलियन गवर्नमेंट है, अगर उसकी स्टेक लो हो जाती है, उसका फुटहोल्ड लो हो जाता है, तो उसके बाद उन लोगों को ज़्यादा इम्पैक्ट ना पड़े, यहाँ से जो terrorism है वो स्प्रेड आउट ना हो, इस चीज़ के लिए भी russia यहाँ पर इनिशिएटिव ले रहा है। और china को भी अगर terrorism बढ़ती है तो उसके बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की, उसको जो सीपैक प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट कर रहा है, उसको, इन सारी चीज़ों को एक मेजर थ्रेट हो जाएगा। तो इन सब चीज़ों को लेकर यहाँ पर ब्रिक्स ने ये इनिशिएटिव ली है कि यहाँ पर काउंटर terrorism के मुद्दे को बढ़िया से हैंडल किया जाए, यहाँ पर कलेक्टिव एफर्ट लगाया जाए। क्योंकि india की भी अगर बात करें तो india की भी स्टेक्स हाई है यहाँ पर, वो कश्मीर का इशू हो या पूरा बॉर्डर रीजन हो, वेस्टर्न रीजन हो। तो इसी सब चीजों को देखते हुए यहाँ पर ब्रिक्स ने काउंटर terrorism एक्शन प्लान को फाइनलाइज किया है। और ये फाइनलाइज हुई है वर्किंग ग्रुप की मीटिंग में, जिसमें कि जो काउंटर terrorism ऑफिशियल्स हैं पांचों कंट्रीज के, जो सेक्रेटरी हैं, वो लोग, जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में एक बेंच होता है काउंटर terrorism का, उसी के जो सीनियर ऑफिशियल्स हैं, जो ज्वाइंट सेक्रेटरीज हैं, इन लोगों ने मिलकर ये जो एक्शन प्लान है उसे फाइनलाइज किया है कलेक्टिवली। और यहाँ पर चेयरमैनशिप है india के पास, तो मेनली india इसमें फोर्सफुली ये चीज पिच कर रहा था कि terrorism एक बर्निंग इशू है जिससे कि हर एक कंट्री को यहाँ पर प्रॉब्लम है। ऐसा नहीं है कि उससे सिर्फ china को या russia को या किसी और कंट्रीज को, ये कलेक्टिवली एक वर्ल्ड वाइड इशू है। हाँ, ये लोग ज़्यादा अफेक्टेड हैं, इन्हें ज़्यादा इनिशिएटिव लेने की ज़रूरत है। लेकिन यहाँ पर देखा जाए अगर तो अफगानिस्तान का और यूएस का इशू सब लोग जानते हैं। यूएस में जो डब्ल्यूटीसी पे, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे हमला हुआ था, तो ऐसा नहीं है कि ज्योग्राफिकली अफगानिस्तान कोई नज़दीक है यूनाइटेड स्टेट्स से, या फिर वहां पर उनका बॉर्डर लगता है, या कोई पॉलिटिकल इशू ऐसा वहां पर ज्वाइंटली था उनका रिलेशन में। लेकिन फिर भी जैसा कि हमने देखा हिस्टोरिकली भी, यहाँ पर अटैक्स वेस्टर्न कंट्रीज में ऐसे होते रहे हैं कि फार फ्लंग एरिया से ओरिजिनेट होता है टेरर एक्टिविटी और अटैक होता है बहुत ज़्यादा वेस्टर्न एरियाज में। या फिर india की ही बात करें तो मुंबई अटैक हो गया, बहुत सारे बॉम्ब ब्लास्ट होते हैं। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए ये चीज़ ध्यान देना पड़ेगा कि ये ग्लोबल इशू है और इसीलिए यहाँ पर india ने अपनी चेयरमैनशिप में ये चीज़ों पर ज़्यादा एफर्ट लगाना चालू किया ब्रिक्स में भी, कि इस तरह के जो काउंटर terrorism एक्टिविटीज़ हैं, जो प्लान्स हैं, इन्हें मटेरियलाइज करना, इन्हें फाइनलाइज करना, इन्हें इम्प्लीमेंट करना जरूरी है। और india की अभी समिट लेवल की मीटिंग है नाइन्थ सितंबर को, जिसमें कि india की चेयरमैनशिप रहेगी ब्रिक्स में। और यहाँ पर जो हेड ऑफ द गवर्नमेंट है पांचों कंट्रीज के, ये मिलकर इसे एक्सेप्ट करेंगे और इसे फाइनलाइज करेंगे। मतलब एक तरह से इस पर मुहर लग जाएगी कि ये जो एक्शन प्लान है फाइनल है। इसमें थोड़े बहुत डिस्कशंस जो रह गए हैं वो उस समय वहां पर होंगे। तो बेसिकली इनका जो काउंटर terrorism प्लान है उसके एम्स क्या है, तो बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट है जो कि यहाँ पर जो सीनियर ऑफिशियल्स थे उन्होंने फाइनलाइज किया है। और इसमें देखिए सबसे पहली चीज है स्ट्रेंथनिंग रिजल्ट ओरिएंटेड कोऑपरेशन। बात तो हर एक कंट्री करती है कि हम terrorism के अगेंस्ट में हैं, हमें इसके अगेंस्ट में एक्शन लेना चाहिए, इन्हें चेक में रखना, इस पर एक्शन लेना, ये सारी चीजें जरूरी है। लेकिन रिजल्ट क्या निकल कर आता है, सबसे बड़ा मुद्दा ये होता है कि कितना आपने एक्चुअली ग्राउंड लेवल पे काम किया, कितना उसके अगेंस्ट में एक्शन लिया और क्या उसके रिजल्ट निकले। तो यहाँ पर बेसिकली अब जो मापदंड है, जो इसको मेजर करने का जो तरीका रहेगा कि एक्चुअली कितना रिजल्ट आया, कितना हम लोग terrorism को रोक पाए, कितना उसको काउंटर कर पाए, ये चीज पर अब ध्यान देना है। सेकंड थिंग यहाँ पर है कि इंटरनेशनल और रीजनल लेवल पे कोऑपरेशन। तो जैसे जो रीजनल लेवल पे या ग्रुपिंग लेवल पे ब्रिक्स के बीच में हो गया, या फिर रीजनल लेवल पे china और जो नेबरिंग कंट्रीज हैं इनके साथ हो गया, इसके साथ साथ इंटरनेशनल लेवल पे out of the BRICS grouping and out of the regional contiguous countries, बाकी के जो नेशंस हैं उनसे भी यहाँ पर कोऑपरेट करने की बात हो रही कि terrorism एक ग्लोबल इशू है और इसमें ग्लोबल कोऑपरेशन की जरूरत है।
उसके बाद यहाँ पर सबसे पहली चीज क्या है, कॉम्बैटिंग द terrorism, यानी कि terrorism को कॉम्बैट करना। तो ये तो मेन एम ही है, कहा जाए तो हार्ट ऑफ द इशू है, सेंटर पॉइंट है, एक पिवोट है जिसके चारों तरफ की ये सारे जो प्लान है बनाए जा रहे हैं। इसमें एक इशू है रेडिकलाइजेशन का। तो जैसा कि हम लोग देखा रहे थे कि I S I S का जब यहाँ पर पूरा वर्चस्व बढ़ा हुआ था मिडिल ईस्ट में, तो उस समय बहुत सारे डिफरेंट कंट्रीज से, india से, पाकिस्तान से, ब्रिटेन से, यूएस से, हर जगह से रेडिकलाइज होकर यूथ्स पहुंच रहे थे वहां पर लड़ने के लिए। तो इस चीज को रोकना, यहाँ पर रेडिकलाइजेशन को रोकना, उसके लिए हेल्पलाइन, काउंसलिंग की और बाकी चीजों की व्यवस्था करना, ये भी एक हार्ट ऑफ द इशू है यहाँ पर कि सबसे पहले रेडिकलाइजेशन हमें रोकना पड़ेगा। जो भी यहाँ पर फ्यूचर प्रोस्पेक्ट है यूथ के डेवलपमेंट का, उनका बढ़िया एक भविष्य होने का, रेडिकलाइजेशन के कारण वो terrorism की तरफ मुड़ जाते हैं और उसके कारण यहाँ पर उनका भविष्य खराब हो जाता है और वो आतंकवादी बन जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर फाइनेंसिंग द terrorism, तो terrorism के जो फाइनेंशियल सोर्सेज हैं, जो यहाँ पर उनको पैसे पहुंचते हैं, उसको काउंटर करना, यहाँ पर चाहे वो मनी लॉन्ड्रिंग को कर्टेल करना हो या फिर फेक करेंसीज की हो, बाकी हर तरह की जैसे भी हो, यहाँ पर सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि यहाँ पर इन्हें फाइनेंशियल सपोर्ट न मिल पाए, उनके जो भी स्रोत हैं आय के, जो भी उनके धन प्राप्ति के स्रोत हैं, उसे हर हालत में रोकने की बात है। फिर यहाँ पर है मिसयूज ऑफ इंटरनेट। आज के डेट में हम लोग ये चीज देख रहे हैं कि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के साथ साथ हर चीज के थ्रेट में यहाँ पर इंटरनेट यूज हो ही रहा है, चाहे वो साइबर क्राइम में हो जाए कि रैंसमवेयर हो जाए, फंड इशू का हो, रेज करने का हो जाए, हर तरह की चीजों में दूर कहीं से बैठे हुए लोग बॉम्ब ट्रिगर कर दे रहे हैं। तो इन सब चीजों में जो भी साइबर अटैक का इशू है, इंटरनेट का जो मिसयूज है, उसे हर हालत में रोकने की बात है। उसके बाद यहाँ पर है curbing the travel of the terrorist. जैसा कि हम लोग बहुत बार देखते हैं कि india में बहुत सारे टेररिस्ट एक्टिविटीज करके टेररिस्ट जो है बॉर्डर क्रॉस कर जाते हैं, फेक आईडीज यूज करते हैं, फेक पासपोर्ट्स यूज करते हैं, बहुत सारे इनके में ये होते हैं तरीके जिस तरह से ये यहाँ से निकल लेते हैं और बॉर्डर से पार हो जाते हैं। तो इन सब चीजों को ट्रेवल जो है इनका हर तरह से, मतलब कि उनके आइडेंटिटी रिवील्ड हो, कितने तरह के फेक पासपोर्ट्स हैं, क्या है, मतलब कि जितना इंफॉर्मेशन स्प्रेड आउट किया जा सके जिससे कि इनको ट्रेवल को रोका जा सके, ये भी एक मेन इनका रीजन है।
उसके बाद है बॉर्डर कंट्रोल्स, जो बॉर्डर पे हमारी जो सिक्योरिटी है, बॉर्डर का जो हमारा चेक पॉइंट्स है, बाकी चीजें हैं, तो ये बॉर्डर पोरस नहीं होना चाहिए। ये भी एक इनका बहुत बड़ा मुद्दा है, यहाँ पर एम है कि किसी भी तरह से बॉर्डर के थ्रू जो बिना रिकॉग्नाइज हुए बॉर्डर क्रॉस कर जाते हैं टेररिस्ट, ये चीज भी रोकना है। उसके बाद है प्रोटेक्टिंग द सॉफ्ट टारगेट्स, तो जो क्रूशियल एस्टेब्लिशमेंट्स हैं बहुत सारी कंट्रीज के, रिसर्च सेंटर्स हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, बहुत सारी चीजें, ये सारे जो क्रूशियल एस्टेब्लिशमेंट्स होते हैं ये सॉफ्ट टारगेट्स होते हैं। जैसा कि अभी हम ही ने देखा कि यहाँ पे जो जम्मू में एयर बेस था वहां पर ड्रोन अटैक हो गया, वो एक सॉफ्ट टारगेट की तरह उन लोगों ने उसे यूज किया। तो ये चीजें यहाँ पर कही जा रही है कि सॉफ्ट टारगेट्स को भी हमें प्रोटेक्ट करना है। प्लस यहाँ पर है इंफॉर्मेशन शेयरिंग, यानी कि आपस में जो भी जानकारी है टेररिस्ट एक्टिविटीज को रोकने से लेकर या टेररिस्ट के बारे में जो भी जानकारी उनकी आइडेंटिटी से रिलेटेड, उनके एड्रेस से रिलेटेड, बाकी चीजों से रिलेटेड, ये आपस में शेयर करने की बात है। प्लस यहाँ पर है कैपेसिटी बिल्डिंग, यानी कि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हो गया, मशीनरीज का हो गया, ट्रेनिंग का हो गया, ये सारी चीजों की कैपेसिटी यहाँ पर डेवलप करने की बात है ताकि यहाँ पर टेररिस्ट एक्टिविटीज को कर्ब किया जाए। और इसमें यहाँ पर जो कंट्रीज हैं उन लोगों का ये प्लान है यहाँ पर कि ये जो अडॉप्टेड प्लान था नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स की मीटिंग में इसे फाइनलाइज करके और उसके बाद जो सबमिट लेवल की मीटिंग है नाइन्थ सितंबर को वहां पर भेजा जाएगा। तो अभी तो ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल की डिस्कशन के बाद ये चीजें फाइनलाइज की गई हैं। अब यहाँ पर जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स होते हैं वो सिक्योरिटी मेजर्स पे और बाकी चीजों पे एक एक्सपर्ट ओपिनियन रखते हैं। तो वही चीज यहाँ पर कही जा रही कि इसमें जो भी थोड़े बहुत चेंजेस होंगे उसे करके अडॉप्ट कर लिया जाएगा नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर लेवल की मीटिंग में जो पांचों कंट्रीज हैं उनके, और उसके बाद इसे फाइनलाइज कर दिया जाएगा। और ये प्लान इंप्लीमेंट करता है जो स्ट्रेटेजी तैयार की गई थी काउंटर terrorism की, जो ब्रिक्स लेवल की मीटिंग हुई थी 2020 में, सबमिट लेवल की मीटिंग। तो हर साल यहाँ पर ब्रिक्स की मीटिंग होती है, उसी में 2020 की मीटिंग में यहाँ पर ये चीजें तय की गई थी, स्ट्रेटेजी तय की गई थी कि हमें terrorism को कैसे काउंटर करना और उसी को मटेरियलाइज करके यहाँ पर इंप्लीमेंट करने की बात हो रही है। उसके बाद यहाँ पर सबने मिलकर कंडेम किया है terrorism को इन ऑल फॉर्म्स। तो यहाँ पर सीधी सी बात है कि यहाँ पर कोई भी ये बात नहीं कह रहा है कि गुड terrorism क्या है और बैड terrorism क्या है। Terrorism in any form is bad itself.
तो यहाँ पर ये जो पहले बातचीत चलती थी कि गुड terrorism है, बैड terrorism है, क्या है, तो इसे साफ तरीके से नकार दिया गया है। Terrorism is in any form, उसकी हमें भर्त्सना करनी है, उसे कंडेम करना है और उसके अगेंस्ट में गवर्नमेंट को इनिशिएटिव लेनी है। तो ये चीजें कही जा रही हैं। और यहाँ पर इसी पर काम करने के लिए पांच सब ग्रुप्स बनाए गए हैं। तो बेसिक इस काउंटर terrorism एक्शन प्लान में पांच जो फोकस पॉइंट्स हैं उनमें मेनली देखिए कि सबसे पहला है मिसयूज ऑफ इंटरनेट, क्योंकि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के बाद से टेररिस्ट एक्टिविटी में भी बहुत सोफिस्टिकेटेड टेक्नोलॉजीज यूज हो रही हैं, तो उसी के लिए यहाँ पर काउंटर terrorism को ज्यादा एफिशिएंट बनाने के लिए उसके एक्शन को इंटरनेट के मिसयूज पे ध्यान देना कि वो ना हो पाए, ये एक मेन मुद्दा बनाया गया और इसके लिए एक सब ग्रुप बनाई गई है। सेकेंड सब ग्रुप है डी रेडिकलाइजेशन, जो ब्रेन वॉशिंग कर लेते हैं क्लरिक्स सोशल मीडिया के थ्रू, वीडियोस के थ्रू, फोन कॉल के थ्रू, मतलब एक तरह से उनका पूरा ब्रेन वॉश कर देते हैं और अच्छे भले बच्चे जो हैं, यूथ जो हैं, terrorism की तरफ मूव कर जाते हैं। तो इसके लिए भी एक सब ग्रुप बनाया गया है कि डी रेडिकलाइजेशन को कैसे रोकना है। उसके बाद यहाँ पर है काउंटरिंग द terrorism फाइनेंसिंग। तो एक तो हमें पता है कि एफएटीएफ जो है सो इस तरह की चीजों को रोकने के लिए हमेशा तत्पर रहता है और कंट्रीज पे जो भी एक्शन नहीं लेते हैं उन पर एक्शन एफएटीएफ ले लेता है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। जैसा कि अभी हाल फिलहाल में हमने देखा था कि पाकिस्तान बहुत ज्यादा कोशिश कर रहा है कि वो किसी तरह से भी ग्रे लिस्ट से बाहर निकल जाए, लेकिन वो हो नहीं पा रहा है क्योंकि पाकिस्तान जो भी उसकी क्राइटेरिया एफएटीएफ की उसको फुलफिल नहीं कर रहा है। इसी तरह से यहाँ पर ब्रिक्स कंट्रीज भी चाह रही है कि जो भी टेरर फाइनेंसिंग है उसे हर तरह से यहाँ पर रोका जाए, क्योंकि कोई भी काम हो किसी भी चीज में फाइनेंशियल रिसोर्सेज एक बहुत ही क्रिटिकल चीज होती है और पैसे ही जब टेररिस्ट के पास नहीं पहुंच पाएंगे तो चाहे वो मशीनरी की बात हो, चाहे टेक्नोलॉजी की बात हो, चाहे मैन पावर की बात हो, किसी भी तरह से वो आगे नहीं बढ़ पाएंगे और terrorism का एक जो मेन सप्लाई पॉइंट है वही कट जाएगा। उसके बाद यहाँ पर है कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए एक सब ग्रुप बनाई गई है जिसमें कि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट और बाकी सब चीजों की बात हो रही है। और लास्ट जो सब ग्रुप है वो यहाँ पर countering the foreign terrorist fighters. तो अभी हम लोग जैसा देख रहे हैं कि अलग-अलग कंट्रीज से अलग-अलग कंट्रीज में लोग जा रहे हैं टेररिस्ट एक्टिविटी के लिए। ब्रिटेन से आकर लड़ाके लड़ते हैं सीरिया में, india से जाकर लड़ाके लड़ते हैं इराक में और दूसरे रीजन में। तो ऐसी एक्टिविटीज को यहाँ पर काउंटर करना है जो फॉरेन टेररिस्ट फाइटर्स हैं, जो लड़ाके इधर उधर से एक जगह पर जुटते हैं, इसे रोकने की बात हो रही है। और इसके लिए वही है कि बॉर्डर को प्रॉपरली मेंटेन करना पड़ेगा और जो टेररिस्ट के ट्रेवल हैं उनको भी यहाँ पर कर्ब करना पड़ेगा। तो ये एक बहुत बड़ा मेजर पॉइंट ऑफ एक्शन है।
अब यहाँ पर और बाकी चीजें क्या निकल कर आती हैं नाइन सितंबर की मीटिंग के बाद और कैसे इसे इम्प्लीमेंट करने की बात होती है, ये सारी चीजें देखेंगे। हमारे सोशल मीडिया चैनल्स पर हमें फॉलो करें, हमारे वेबसाइट पर डिफरेंट कोर्सेज चल रहे हैं उन्हें भी आप ज्वाइन करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि जब भी हम नई वीडियोस डालें तो उसकी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। Thank you very much and have.